Hello everyone, welcome back to Rankers JEE. Limit का बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है यार, और मेरा ये स्ट्रॉन्ग सजेशन है कि एक बार इसे खुद से करो, बहुत ज़्यादा कठिन क्वेश्चन है, ईजी है, बस आप देख के डर जाते हो। बेसिकली जो Word Problems होते हैं हम एओडी में देखते हैं या फिर डिफरेंशियल इक्वेशंस में देखते हैं, limit में हम जनरली देखते नहीं हैं, इसलिए बच्चे थोड़ा सा यहाँ पे परेशान हो जाते हैं। बट ये limit का क्वेश्चन है ही नहीं यार, ये एक बेसिक क्वेश्चन है जो नाइन टेंथ का बच्चा भी थोड़ा सा इमेजिन करके थोड़ा सा सीक्वेंस सीरीज लगा के चीज़ों को अटेम्प्ट कर सकता है। तो पहले वीडियो को रोक लो या फिर आप स्क्रीनशॉट लेके खुद से अटेम्प्ट करो। अगर आपने कर लिया तो भाई ईमानदार हो आप, अपने लिए ईमानदारी दिखाओगे, है ना। और कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपने कितना टाइम लिया इसको सॉल्व करने में। कर लिया सबने, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई। A circular disc of unit radius is filled with a number of smaller circular disc। मतलब ये जो हमारे पास एक सर्कुलर डिस्क है, इसका रेडियस बताया जा रहा है वन है, और इसके अंदर छोटे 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 स्मॉल डिस्क आपको दिख भी रहे हैं, ये स्मॉल डिस्क इसके अंदर फिल किए गए हैं, एक दो, ये सारे के सारे फिल किए गए हैं, ठीक है। इन फॉर्म ऑफ हेक्सागन, मतलब ये आपका एक हेक्सागन जिसको छह साइड होंगे भाई, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है। हेक्सागन फॉर्म में इसके अंदर, इस बड़े डिस्क के अंदर छोटे छोटे डिस्क डाले गए हैं, fine. Let N denotes the stack of disc arrange in the shape of hexagon having n disc on a side. मतलब ए एन उस कॉन्फ़िगरेशन बोलेंगे जिसके एक साइड में एन डिस्क होगा, तो ये कौन सा कॉन्फ़िगरेशन हो गया बताओ? तो भाई इसके एक साइड में तीन डिस्क है, तो ये ए थ्री कॉन्फ़िगरेशन का आपको एक एग्जांपल दिया हुआ है, आगे लिखा भी होगा जहां तक है। Fine, the figure shows the configuration A three लिखा भी है। If A be the area of large disc, S N be the number of disc in A N, मतलब ए एन कॉन्फ़िगरेशन में अगर मैं ए थ्री की बात करूं कितने डिस्क हैं यार, तीन चार सात और तीन दस दो बारह चार सोलह तीन उन्नीस। जैसे ए थ्री कॉन्फ़िगरेशन में आपको दिख रहा है नाइनटीन डिस्क है ना, उसी तरीके से ए एन कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास कितने डिस्क होंगे उसको बोला जा रहा है कि भाई सपोज वो एस एन होंगे, एस एन है ना, तो ए एन में मान लिया हमारे पास एस एन है, fine. And R N with the radius of each disc in A N configuration. देखो ये ये तो फिक्स है भाई, इसका रेडियस यूनिट है वन है। अब आप छोटा छोटा और करते जाओ भाई, साइड बढ़ते जाएंगे, तीन का चार हो जाएगा, चार का पाँच हो जाएगा। तो ए एन कॉन्फ़िगरेशन में जो रेडियस होगा एक सर्कुलर डिस्क का, उसका कितना होगा, आर एन होगा। तो इस चीज को भाई आप थोड़ा सा समझो पहले, ये सारे टर्म क्लियर है ना, ए एन क्या है, आर एन क्या है, ए थ्री क्या है, दिया क्या है, एस एन क्या है। तो एस एन क्या है भाई, क्योंकि भाई एस एन है number of disc in A N arrangement. A N मतलब एक साइड में एन डिस्क रखा होगा, इस हेक्सागन के एक साइड में एन डिस्क रखा होगा। तो चलिए अब क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है भाई, इसे देखने की कोशिश करो।
Limit n tending to infinite S n by n square, okay. Limit n tending to infinite n into R n, मतलब मुझे एस एन और आर एन फाइंड करना है एनी हाउ। चलिए एस एन फाइंड करने की कोशिश करेंगे। What was S N? S N was number of small circular disc in nth configuration, A N configuration. अभी हमारे पास ए थ्री कॉन्फ़िगरेशन, थोड़ा सा यहाँ से आइडिया लें कैसे काउंट किया जाए यार, कैसे काउंट किया जाए, कुछ दिख रहा है क्या? कहोगे हाँ यार दिख तो रहा है। अगर आप ध्यान से देखो ये जो तीन साइड वाला ए थ्री कॉन्फ़िगरेशन में बात करूं तो अभी चलो हम ए थ्री कॉन्फ़िगरेशन उठा के देखते हैं। तो तीन डिस्क, चार तीन सात, सात पाँच बारह, चार तीन, तो कुछ मैं ऐसे लिख रहा हूँ इसे three plus four plus five plus again फिर से कम, और कहां तक, ए थ्री तक हम आ गए। अगर मैं टू साइज की बात कर रहा होता, समझो ध्यान से, ए टू की मैं अगर बात कर रहा होता भाई ए टू कॉन्फ़िगरेशन की, मतलब कुछ ये वाला फिगर होता, देखो ये होता ना, एक दो दो चार दो छह, बिल्कुल होता। तो भाई इसमें कैसे मैं काउंट करता, दो तीन दो, कितने होते हैं, दो तीन पांच दो सात। तो भाई इसमें two plus three plus two यहां तक हम आ रहे हैं। थोड़ा सा देखो क्या इमेजिन यहाँ पे हो रहा है। तो अगर भाई अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ये जा रहा है भाई, जो मैक्सिमम जा रहा है वैल्यू, ये टू एन माइनस वन तक जा रहा है। सेम यहाँ पे भी टू एन माइनस वन तक, जैसे एन टू है तो भाई ये देखो टू टू जा फोर माइनस वन थ्री तक जा रहा है वैल्यू। और अगर मैं ए थ्री की बात करूंगा तो अगेन यहाँ पे क्या भाई, तो थ्री रखो, थ्री टू जा सिक्स माइनस वन, ये देखो फाइव तक मैक्सिमम वैल्यू जा रही है। क्लियर है? अब क्या करना है भाई, देखो जब मैं एन की बात करूंगा भाई, एनथ कॉन्फ़िगरेशन में कितने वैल्यूज होंगी, कितने डिस्क होंगे, तो कैसे लिखा जाएगा। तो भाई सिंपल है, आप स्टार्ट करो एन से, है ना, आप स्टार्ट करेंगे एन से, फिर एक बढ़ेगा एन प्लस वन होगा, है ना, फिर एक बढ़ेगा यार, फिर ये एन प्लस टू हो गया, ये कहाँ तक जाएगा मैक्सिमम, एनीवन? तो भाई अगर मैं इसके मैक्सिमम की बात करूं तो यार सिंपल सी बात है, ये जाएगा आपका टू एन माइनस वन तक। फिर उसके बाद क्या होगा, क्या होगा इसके बाद, क्योंकि ये चीजें रिपीट होने लगेंगी, फिर से वही चीजें आने लगेंगी, है ना, फिर से ये ऐड होते होते ये लास्ट में एन तक पहुंचेगा। ये मामला तो सबको क्लियर है ना भाई, ओके बात तो सही है। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा इमेजिन करना है। अगर आप देखोगे तो भाई ये सारे टर्म्स दो दो बार ऐड हो रहे हैं, लेकिन ये बीच वाला सिर्फ एक बार है, है ना। उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे देखोगे पहला और आखिरी ऐड हो रहा है, लेकिन जो टू एन माइनस वन वाला वो सिर्फ एक बार आया हुआ है। तो चलो मैं इन सबको ऐसा करता हूं भाई, इनको मैं ऐसा करता हूं, ये जो एस एन है मैं यहाँ पे ये बोल दूंगा भाई कि ये क्या लिखा हुआ है, सिग्मा, ये देखो ये आर यहाँ पे वन, तो r is equal to zero से बेसिकली नीचे तक दिख रहा है, बहुत बढ़िया। R is equal to zero से स्टार्ट हो रहा है और हम कहाँ तक जा रहे हैं भाई, टू एन माइनस वन है ना, तो n plus n minus one तक हम जा रहे हैं।
एन माइनस वन तक जा रहे हैं, और यहाँ पे क्या भाई एन प्लस आर है, और ये टू टाइम्स, क्या ये लिखना सही है एनीवन? भाई हमने क्या किया, ये एक्सप्रेशन दो बार लिख दिया, लेकिन आप ध्यान से देखो यार, जब मैं एन माइनस वन की बात कर रहा हूँ तो ये टू एन माइनस वन भी दो बार लिख दिया, जो कि लिखना गलत है। तो मेरे को एक बार यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा टू एन माइनस वन, क्योंकि ये एक ही बार आ रहा है। अब जिस बच्चे ने इस चीज को सॉल्व कर लिया भाई उसकी तो कहानी सिंपल हो गई, अदरवाइज ये देखो थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट होगा करने में। इसे सॉल्व की जाए। चलिए भाई एस एन हमारे पास क्या हो गया भाई, sigma r is equal to zero to n minus one, यहाँ पे है n plus r, okay fine, minus ये टू एन माइनस वन हमने एक एक्स्ट्रा वाला सब्ट्रैक्ट कर दिया, क्लियर है। अब इसे भी कई बच्चे यार थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल में समझते हैं, कई बच्चे इसे सॉल्व करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करते हैं, ऐसा कोई दिक्कत जबकि नहीं होना चाहिए। चलो जब r is equal to zero से मुझे कोई फॉर्मूला तो पता नहीं है, तो मैं r is equal to one से स्टार्ट करके एन माइनस वन तक जाऊंगा, और जीरो के लिए मैं करस्पॉन्डिंग वैल्यू अलग से लिख लूंगा। तो जैसे जीरो रखता हूं तो यहाँ पे बचता है एन सिंपली, क्लियर है, और ये माइनस है टू एन माइनस वन। अब इसकी बात करेंगे तो n into n minus one हो जाएगा, प्लस are का क्या होगा, n into n plus one by two, तो एन की जगह एन माइनस वन, तो n into n minus one divided by two हो जाएगा। इसके सामने अच्छा यहाँ पे टू था है ना, तो ये टू एन यहाँ पे होगा, क्लियर है, है ना। यहाँ पे हमें टू लगा देना है, और ये क्या भाई two n minus two n, हालांकि कैंसिल आउट हो जा रहा है, ग्रेट। अब क्या है भाई यहाँ पे n square minus n, clear है, और ये हो जाएगा भाई एन स्क्वायर माइनस एन, ये तो हो गया गायब, प्लस बचा वन, ओके। अभी क्या हो गया भाई two n square plus n square कितना होता है, थ्री एन स्क्वायर होता है, minus two n minus n that is minus three n plus one. ये हमें क्या मिल गया, ये हमें मिल गई एस एन की वैल्यू। अब यार यहाँ से आप ना हमेशा के लिए फ्री हो गए कि भाई साहब जो एस एन की वैल्यू मिली है that is three n square minus three n plus one. अब आप कोई भी अरेंजमेंट की बात करो तुम देख के बता सकते हो। जैसे अगर मैं थ्री की बात करूंगा तो थ्री में रखो, एस थ्री अरेंजमेंट में कितने डिस्क होंगे, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री थ्री जा नाइन प्लस वन। ये देखिए ट्वेंटी सेवन माइनस यहाँ पे बचता है एट, ये कितना बच जाएगा भाई नाइनटीन। सही भी है। दो अरेंजमेंट की बात कर लो यार, एस टू में आप हमेशा क्रॉस चेक किया करो, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व माइनस सिक्स प्लस वन, तो ये six plus one that is seven. ना विश्वास हो तो देख लो, ये था ना हमारा टू का अरेंजमेंट, फाइन। एक दो तीन चार पाँच छः एक सात, तो ये हमें एस एन मिल गया। अब क्वेश्चन आसान है, अब हमसे पूछा क्या जा रहा भाई, limit n tending to infinite S n by n square, क्या यही पूछा गया था? Limit n tending to infinite S n by n square, है ना। अब देखो ये limit तो यार एक बच्चा बच्चा भी सॉल्व कर देगा, limit n tending to infinite S n by that is three n square minus three n plus one divided by n square, ये सिंपली आप बचेगा यहाँ three minus three by n plus one by n square, इसका limit तो हो जाएगा डायरेक्टली जीरो आप लिख सकते हो, ये बचता है थ्री, ये प्लस ऐसे प्लस लिख देते हैं ना, बस ये थ्री वाला टर्म बचेगा, बाकी इनका वन बाई एन फॉर्म में हो जाएगा one by n square that is zero. तो ये ऑप्शन कौन सा सही हुआ भाई, A option that is three is the right answer. तो यार काफ़ी बेहतरीन सवाल था, है ना, बस आपको डराने के लिए, चमकाने के लिए भाई, ऐसा बहुत ज़्यादा इसमें टफनेस नहीं थी, ठीक है। तो पहला तो हो गया क्लियर। दूसरी बात करते हैं आर एन की। आर एन क्या है यार, ध्यान से समझना। अच्छा, अगर इसके अंदर सिर्फ मैं एक डिस्क भरता तो उसका रेडियस होता कितना, कहते भैया उसका रेडियस होता वन। अरे सिंपल सी बात है ना, कहते हैं हाँ भाई अगर हम सिर्फ एक रेडियस की बात करते तो उसकी वैल्यू कितनी आती, वन आती। तो जब आर वन कन्फिग्रेशन होता है या फिर एस वन कन्फिग्रेशन होता है या फिर ए वन हम स्टैंडर्ड बोल रहे थे तो वन होता रेडियस, है ना। Are to की अगर मैं बात करूं यार तो are to कितना होता, जैसे सिर्फ इतना अगर रेडियस होता, जैसे ये देखो थ्री है ऑब्वियसली ये सेंटर होगा, है ना। अगर दो होता डेफिनेटली डिस्क हमारा बड़ा वाला ये होता, फिर इसके अंदर से दो अरेंजमेंट हमारे पास निकलते, है ना। तो दो का रेडियस कितना होता, two R plus R should be equal to one, तो two R plus R should be equal to one, that is R should be equal to one by three. तो इसका रेडियस होता वन बाई थ्री। थ्री की मैं बात करूं, थ्री तो तुरंत इमेजिन कर सकते हो भाई, देखो ये रेडियस वन है, है ना, एक सिमेट्रिक फॉर्म में देखोगे आप, ये टोटल रेडियस वन है, टू are to are दो दो चार आर एक फाइव are, तो that is five R should be one in case of किसके, थर्ड वाले के, तो आर थ्री आ रहा है वन बाई फाइव। उसी तरीके से यार आप ये सीरीज बहुत ही प्यारे तरीके से देख रहे होगे तो आपको लास्ट में कितना मिल जाएगा, एंथ के लिए टू एन माइनस वन, अरे वन के लिए वन मिल जाएगा, टू के लिए देखोगे थ्री मिल जाएगा, थ्री के लिए देखोगे फाइव मिल जाएगा। तो हमारे पास जो आर एन की वैल्यू आ गई वो आ रही भैया one by two n minus one. पूछा क्या है, तो भैया पूछा गया है limit n tending to infinite n into R n, एक बार मैच कर लेते हैं क्या यही n into R n, fine. अब क्या है n by two n minus one limit n tending to infinite, ये हो जाएगा भाई one by two minus one by n, n से हमने ऊपर नीचे डिवाइड कर दिया है, limit एन टेन वो हो जाएगा आपका जीरो, बचेगा यहाँ पे वन बाई टू। तो one by two is the radius, sorry one by two is the value of this limit, that is option number B. तो कैसा लगा सवाल कमेंट सेक्शन में बताना, अगर आपने खुद से किया तो आपका कॉन्फिडेंस कितना बूस्ट हुआ ये भी बताना, है ना। तो ऐसे ही और अमेजिंग problems को सॉल्व करने के लिए यार Rankers JEE चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you very much.